उसके लिए हम एक कढ़ाई गरम करेंगे, उसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। अब डालेंगे हींग। हींग थोड़ी ज़्यादा डालेंगे हम इसमें। अब डालेंगे इसमें हम मूंग की दाल, साबुत मूंग दाल। उसको हमने रात में भिगो दिया था। मूंग की दाल अच्छी तरह से भीग गई थी। एक कटोरी मूंग की दाल है साबुत, इसको डाल देंगे हम। अब इसमें डाल देंगे हम हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, नमक, गरम मसाला थोड़ा सा। इसको अच्छी तरह से चलाएंगे अब हम। अब गैस को धीमा कर देंगे और ढक करके इसको हम पकने देंगे। अब इसको देख लेते हैं। हमें इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का सा गल जानी चाहिए। अब इसमें डाल देंगे हम एक प्याज, एक टमाटर और दो हरी मिर्च कटी हुई बारीक। इसको हम डालेंगे आधा मूंग दाल पकने के बाद में। अब इसको हम अच्छी तरह से मिलाएंगे, इसी प्रकार से भूनेंगे, इसको ढकेंगे नहीं। गैस का फ्लेम हम तेज़ कर देंगे। तेज़ कर दिया हमने। अब इसको हम इसी प्रकार से भूनेंगे और हमें ज़्यादा गलानी नहीं है। प्याज टमाटर हल्के से नरम करने। देखिए दाल हमारी रेडी हो गई है, बहुत नहीं गलानी है इसको हमें। नाश्ते में ऐसी अच्छी लगती है। थोड़ा सा और भूनेंगे बस इसको हम इसी प्रकार से, ढकना नहीं है बिल्कुल भी। गैस बंद कर देंगे। तैयार है हमारा मूंग दाल का हेल्दी सा नाश्ता, सुबह का Breakfast. अब बनाएंगे हम लंच। लंच में हम बनाएंगे आज गट्टे की सब्जी, बेसन के गट्टे। उसके लिए हमने लिया है एक कटोरी बेसन। इसमें डालेंगे हम नमक स्वाद के अनुसार, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, जीरा, डालेंगे हींग, आधी चम्मच बेकिंग सोडा। इसे सॉफ्ट हो जाएंगे गट्टे। सबको मिलाएंगे अच्छे से। एक चम्मच तेल डालेंगे, मिलाएंगे अच्छे से। पानी की सहायता से इसका एक हम बहुत ही मुलायम सा डो तैयार करेंगे। डो बहुत ही मुलायम होना चाहिए। अब हम हाथ में तेल लगाएंगे और इसको एक सा करेंगे। डो हमारा बन गया है। अब हाथ में फिर से तेल लगाएंगे और इसकी हम लोई तोड़ेंगे। इतने डो में करीब चार से पाँच लोई बन जाएगी। अब एक लोई को हम लेंगे और इस प्रकार से रोल करेंगे। हमें इस प्रकार से रोल करना है सारी लोई को। एक पैन में हमने पहले से ही पानी गर्म करने रख दिया था। पानी में उबाल आ गया। देखिए इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा नमक और एक चम्मच तेल करीब। अब डालेंगे इसमें हम रोल बने हुए बेसन के। इसे ढक देंगे और पंद्रह से बीस मिनट के लिए मीडियम गैस पे बनने देंगे। देखिए बीस मिनट के लिए इसको उबाल लिया है हमने। कितने फूल गए हैं, ऊपर आ गए हैं अच्छी तरह से। देखिए आप देख सकते हैं और गल भी गए हैं। गैस बंद कर देंगे और इनको निकाल लेंगे। अब हम बहुत सॉफ्ट बने, बहुत संभाल के निकालने हैं हमें इनको।
अब इनको ठंडा करके हम काट लेंगे। इस पानी को फेंकेंगे नहीं, इसको हम gravy में यूज़ करेंगे। ठंडे हो गए हैं, अब इन्हें हम काट लेंगे इतने बड़े बड़े पीसों में। देखिए, सभी गट्टे काट लिए हैं। हम इस कढ़ाई में तेल गरम करेंगे, तेल थोड़ा ज़्यादा लेंगे। तेल गरम हो गया, अब इस गट्टों को इसमें हम फ्राई करेंगे तेल में डालकर। इसको मीडियम गैस पे हल्का सुनहरा होने तक फ्राई करना है हमें। गट्टे फ्राई हो चुके हैं, अब इनको हम निकाल लेंगे गैस बंद करके। अब उसी कढ़ाई में से तेल हमने कम कर दिया है। तेल में डालेंगे जीरा, हींग, एक तेज़ पत्ता, तीन से चार साबुत लाल मिर्च और दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई भूनेंगे, एक प्याज बारीक कटी हुई, लहसुन अदरक का पेस्ट आधी चम्मच, सबको भूनेंगे। अब डालेंगे एक टमाटर बारीक कटा हुआ, सबको भूनेंगे हम। अब डालेंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, सबको भूनेंगे। अब लेंगे हम gravy. ये मेरी बनी हुई gravy है, ऑल पर्पस gravy. इस gravy का वीडियो मैं अपलोड कर चुकी हूँ अपने चैनल पे, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इस gravy को हमने दो बड़ी चम्मच डाला है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। किसी भी सब्जी में आप डाल सकते हैं, ज़्यादा नहीं भूनना है। अब डाल देंगे इसमें हम पानी गट्टे का, जो हमने गट्टे उबाले थे वही पानी है, उसी को डालेंगे इसमें हम। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। अब डाल देंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। अब इसको ढक देंगे और इसमें एक उबाल आने देंगे। उबाल आ गया देखिए अच्छी तरह से। अब इसमें हम गट्टे डाल देंगे और गैस को धीमा करके इसको हम पाँच से दस मिनट के लिए पकने देंगे। पाँच से दस मिनट हो चुके हैं, सब्जी तैयार हो गई लगभग। अब डाल देंगे इसमें हरा धनिया कटा हुआ। तैयार है हमारी गट्टे की स्वादिष्ट सब्जी लंच के लिए। सब्जी बन चुकी है, अब ढक के रख देंगे। अब बनाएंगे हम रोटियां। तवा गरम कर लेंगे। तवा गरम हो रहा है उतनी देर में हम रोटी बेलते हैं जल्दी जल्दी। रोटी बेल चुकी है, अब डाल देंगे तवे पर। जब तक सिक रही है दूसरी बेल लेंगे हम। अब इसको हम गैस पे से सेक लेंगे तवे से उतार कर। तैयार हो रही है हमारी फूली फूली रोटी। देखिए कितनी बढ़िया बन रही है रोटियां। सभी रोटी हम इसी प्रकार से सेक करके रख लेंगे। फिर हम घी लगा लेंगे इसमें हल्का हल्का, क्योंकि हमने तेल की सब्जी बनाई है, तेल मसाले की, इसलिए घी हम बहुत हल्का लगाएंगे इसमें। तैयार हमारा दोपहर का लंच गट्टे की सब्जी और रोटी के साथ में, बहुत टेस्टी है। अब पूरी किचन को साफ़ कर देंगे। लंच हो चुका है हमारा। मैं हमेशा क्लीन करती हूँ, मैंने आपको बताया था पहले भी। हम तैयार करते हैं रात का डिनर। डिनर में आज मैं बनाऊंगी मूंग की दाल की खिचड़ी।
कुकर गर्म कर लिया है हमने, इसमें डाल दूँगी मैं एक चम्मच तेल और डालूँगी एक प्याज और दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई, उसको भूनूँगी मैं हल्का सा। अब डालूँगी इसमें हल्दी, धनिया पाउडर, बस और मसाले नहीं डालूँगी बिल्कुल, हींग डालूँगी, हींग अच्छी तरह डालनी है, भूनूँगी सबको। अब हमने लिया एक कटोरी चावल और दो चम्मच मूंग की दाल, दोनों को धो करके भिगो दिया था बीस मिनट के लिए, भीग चुकी है। छिलके वाली मूंग की दाल है, अब उस डाल देंगे, उसको मिलाएँगे और डालेंगे इसमें दो गिलास पानी। अब डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार इसमें, ढक्कन लगा देंगे और तेज़ गैस पे इसको हम हल्की सी आवाज़ होने तक सीटी बनने देंगे। पहले सीटी नहीं आनी चाहिए पूरी। देखिए हल्की सी आवाज़ आई, अब धीमी कर दी है। अब धीमी गैस पे दो सीटी आने तक बनने दूंगी मैं इसको। दो सीटी आ गई, गैस बंद कर दूंगी मैं। देखिए इसकी पूरी गैस निकल गई है। अब देख लेती हूँ खोल के, खिचड़ी बन चुकी है हमारी। और इसमें तड़का लगाऊंगी मैं। एक पैन में हम एक चम्मच घी गरम करेंगे, देसी घी। उसमें डाला है जीरा, हींग, बस कुछ और नहीं डालूंगी और डाल दूँगी खिचड़ी। तैयार है हमारा रात का हेल्दी डिनर। दोपहर में हमने मसाले की सब्ज़ी खाई थी, इसलिए बनाई खिचड़ी। इसको मैं नींबू के खट्टे मीठे अचार के साथ सर्व करूँगी। अब किचन की सफाई।